Hello my dear student, welcome to बेटा our YouTube channel and application accounts by Hemal sir. बेटा ऑलरेडी हमने जो लास्ट लेक्चर था बेटा लेक्चर नंबर वन, वहाँ पर हमने बेटा किया था Ex Interest Price क्या होता है, Cum Interest Price क्या होता है, हमने देखा था। और उसके साथ साथ हमने देखा था बेटा कि टोटल आठ जर्नल एंट्री मैंने आपको बताई थी, परचेज की एंट्री, सेल्स की entry, ex interest, cum interest. Ex interest का मतलब क्या होता है, उसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड नहीं है। कम इंटरेस्ट मतलब ये फाइनल हम पैसा पे करते हैं। Same as a ex interest मतलब डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का वैल्यू, और कम इंटरेस्ट मतलब हम जो पैसा पे करते हैं उसका वैल्यू यहाँ पर दिया गया है। क्लियर है? ऐसे परचेज करेंगे सेल्स, और मैंने बताया था परचेज और सेल्स आए ना तो थोड़ा ध्यान रखने का। सेल्स करते समय अपने को पता होना चाहिए प्रॉफिट हो रहा है, लॉस हो रहा है, सारी चीज़ें अपने को पता होनी चाहिए। यहाँ पर सबसे पहले सम देखते हैं, और मैंने बताया था आपको पता है ना वर्किंग नोट नंबर वन क्या होना चाहिए, टाइम लाइन होना चाहिए। तो सबसे पहले हम देखते हैं बेटा सम में बोला क्या गया। On first January 2013 1012% debenture of 100 each of Shiva limited. मतलब अपने पास फर्स्ट जनवरी को, फर्स्ट जनवरी को अपने पास क्या है बेटा 1012% डिबेंचर ऑफ 100 ईच किसका है बेटा, शिवा लिमिटेड का है। Were held in invest by the कौन कर रहा है इन्वेस्ट, किसने किया है, मिस्टर धर्मेश। मतलब हमें किसकी बुक्स में बनाना पड़ेगा, धर्मेश की बुक्स रहेगा। कॉस्ट कितना है उसका, एक लाख सॉरी नाइन्टी वन थाउजेंड। और यहाँ पर आपको सभी को पता है सर एक हज़ार अपने पास डिबेंचर और हर एक का वैल्यू सौ है, तो अपने लिए कितना होगा एक लाख। ये एक लाख मेरा कौन सा वैल्यू हो गया, नॉमिनल वैल्यू हो गया, और ये नाइन्टी वन मेरे लिए क्या हो गया, कॉस्ट हो गया। क्लियर है? इंटरेस्ट is payable on कभी पे हो रहा है थर्टी फर्स्ट दिसंबर, एक ही दिन को पे करा है थर्टी फर्स्ट दिसंबर, मतलब अभी जनवरी आया थर्टी अभी अगले दिन तो पे कर दिया, वापिस से अभी मिलने वाला नहीं है। थर्टी फर्स्ट दिसंबर मतलब खत्म, कुछ अक्रूड बिक्रूड कुछ बचा नहीं है। On first April two thousand thirteen twenty thousand such debentures, twenty thousand debenture मतलब कितना होगा अपने को दो सौ डिबेंचर, हर एक का वैल्यू कितना रहेगा सौ रुपया। Was purchase by Dharmesh at the rate कितना हो रहा है ninety eight cum interest. Cum interest का मतलब क्या होता है, कम इंटरेस्ट का मतलब होता है इसके अंदर इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट और इसके साथ साथ इसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा भी इंक्लूड है। क्लियर है? कम इंटरेस्ट मतलब इन्वेस्टमेंट, उसके साथ साथ इंटरेस्ट का पैसा भी इंक्लूड है। कभी परचेस करा है फर्स्ट अप्रैल को करा है, फर्स्ट सितंबर को क्या करा है thirty thousand such debenture sold at ninety six ex interest. Ex interest मतलब डायरेक्ट अपने लिए क्या हो जाएगा कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट। हम इतने का ही पैसा क्या करें, सेल करें, कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट इतने में क्या करेंगे, सेल करेंगे।
फर्स्ट दिसंबर को फिफ्टी थाउजेंड सच डिबेंचर वापस से सेल कर रहा है, मतलब यहाँ पर दो बार सेल्स की, फर्स्ट सितंबर को सेल कर रहा है और, और फर्स्ट दिसंबर को भी सेल कर रहा है। Ninety nine cum interest, cum interest का मतलब होता है उसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड है। क्लियर है? Interest receive on the due date, due date कभी अपने पास सर यहाँ पर है थर्टी फर्स्ट दिसंबर, यहाँ पर है थर्टी फर्स्ट दिसंबर। हर एवरी महीने क्या हो रहा है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को क्या हो रहा है, interest is payable on thirty first December को अपने पास मिलेगा। प्रिपेयर Investment Account, हमें क्या करना है, प्रिपेयर Investment Account करना है और twelve percent debenture of Shiva limited in the books of mister Dharmesh. Clear है? बुक्स कभी क्लोज हो रहा है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2013 को क्लोज हो रहा है। Applying accounting standard thirteen, the debenture were caught on ninety three on thirty first December two thousand thirteen. मतलब डिबेंचर का जो वैल्यू था आपको पता रहेगा, ये क्लोजिंग स्टॉक आपने पता रहेगा, cost price market price whichever is lower आपने देखा है, पता है कि नहीं पता है ट्वेल्थ में। तो थर्टी फर्स्ट दिसंबर को अपना डिबेंचर का वैल्यू हम कितना अज्यूम करते हैं, नाइन्टी थ्री अज्यूम कर रहे हैं। क्लियर है? डन। तो ये हो गया आपको एक फॉर्मेट। सबसे पहले फॉर्मेट बना, देखो दो सामने सामने का पेज लोगे, जैसे मैंने आपको बताया था लास्ट टाइम, मैंने ये बुक है दो सामने सामने का पेज मैंने लिया, हालांकि मैं पेंसिल से सॉल्व किया हूँ क्योंकि मैं सोचते जाता हूँ क्या बताना है। In the books of Dharmesh आ गया। इन्वेस्टमेंट इन किसमें कर रहे हैं बेटा, twelve percent debenture in Shiva limited, investment in twelve percent debenture in Shiva limited for the year ended कभी हो रहा है थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2013 को अपना ईयर ईयर है बेटा। टोटल चार लाइन, पहली line in the books of, second line investment in जो भी रहेगा शिवा लिमिटेड और ऑन थर्टी फर्स्ट जो भी ईयर हो रहा है for the year ended thirty first December two thousand thirteen, अगर मार्च रहेगा तो मार्च लेंगे। और जो फोर्थ लाइन रहेगी वहां पर आएगा due date, due date of interest कभी अपने पास थर्टी फर्स्ट दिसंबर को है। यहाँ पर आ गया date, particular, working note, working note one two three four लिखेंगे, नॉमिनल वैल्यू, इन इंटरेस्ट और कॉस्ट। वापिस से यहाँ पर डेट, पर्टिकुलर, वर्किंग नोट जैसे मैंने यहाँ पर बनाया, date, particular, working note, nominal value, interest और यहाँ पर आ गया कॉस्ट। ऐसे मैंने आपको बना के रखा है। क्लियर? आपको भी ऐसे ही बना के रखना है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, टाइम लाइन बना लेते हैं। टाइम लाइन का मतलब क्या होता है, सबसे पहले अपना अकाउंटिंग ईयर कभी चालू हो रहा है, फर्स्ट जनवरी को चालू हो रहा है। तो देखो आपको करना कुछ नहीं, यहाँ पर जो मंथ आएगा ना, आपको यहाँ पर सिंपल सा मैं बताता हूँ। देखो ये मंथ है, पूरा लिखना है, जनवरी, जनवरी के बाद क्या आता है फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और यहाँ पर आ गया दिसंबर। क्लियर? ऐसे मैंने लिख दिया, ये हो गया। अभी ट्रांजैक्शन देखो, सबसे पहला क्या है, फर्स्ट जनवरी को अपने पास क्या है बेटा, ओपनिंग। तो यहाँ पर फर्स्ट जनवरी को ये डेट क्या हो रहा है, फर्स्ट जनवरी, मतलब फर्स्ट को ही हो रहा है, तो ये यहाँ पर मैं लिख देता हूँ फर्स्ट। यहाँ पर क्या हो रहा है, ट्रांजेक्शन क्या होता है, ओपी, ओपी मतलब होता है ओपनिंग।
फरवरी में कुछ हो रहा है? नहीं सर, फरवरी में कुछ भी नहीं हो रहा। मार्च में कुछ हो रहा है सर? देख लेते मार्च में कुछ हो रहा है, नहीं हो रहा है सर। फर्स्ट अप्रैल को हम डिबेंचर क्या करें, परचेस करेंगे। तो यहाँ पर आप वापिस से लिखते हैं फर्स्ट अप्रैल, अप्रैल को हम डिबेंचर क्या करें, परचेस कर रहे हैं। तो अप्रैल, कभी अप्रैल, फर्स्ट अप्रैल को हम क्या करेंगे, परचेस, परचेस करेंगे तो पी लिख देंगे। ये हो गया फर्स्ट अप्रैल, अप्रैल को हम परचेस करेंगे। उसके बाद सितंबर और दिसंबर, फर्स्ट सितंबर और फर्स्ट दिसंबर को क्या करेंगे, सेल करेंगे। तो फर्स्ट सितंबर, तो ये आ गया अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर। फर्स्ट सितंबर को क्या करेंगे सर, परचेस, सेल्स करेंगे, सेल्स करेंगे। और फर्स्ट दिसंबर, दिसंबर की फर्स्ट को क्या करेंगे हम सर, सेल करेंगे। देखो दिसंबर में दो है, दिसंबर में सेल करेंगे। और याद है बेटा थर्टी फर्स्ट दिसंबर को क्या मिल रहा था अपने को, इंटरेस्ट। क्या मिल रहा था, इंटरेस्ट मिल रहा था। समझ में आया? जनवरी को ओपनिंग, फरवरी में कुछ है नहीं, मार्च में कुछ है नहीं, अप्रैल को वापस से परचेस कर रहे थे, मार्च में कुछ नहीं, अप्रैल सॉरी अप्रैल मई में कुछ नहीं, जून जुलाई अगस्त में कुछ नहीं, सितंबर को सेल करेंगे, अक्टूबर में कुछ, नवंबर को, दिसंबर में फर्स्ट को सेल करेंगे और थर्टी फर्स्ट दिसंबर को मेरे को क्या मिला, इंटरेस्ट मिला। ऐसे करके आपको क्या करना है, वर्किंग नोट बना देना है। ये पहली वर्किंग नोट। आपको हमेशा बेटा टाइमलाइन अभी देखना है, अभी सम को देखने की जरूरत है। अभी वापिस से देखो फर्स्ट ओपनिंग, तो चलो सर ओपनिंग किधर आएगा बेटा, ओपनिंग देखो इधर आ जाएगा। चलो ओपनिंग ऑलवेज क्या होता है, ओपनिंग स्टॉक आपने पता रहेगा, debit side trading account debit, तो ओपनिंग मतलब डेबिट, परचेज करेंगे अपने पास है तो ओपनिंग मतलब डेबिट। तो यहाँ पर डेट क्या आ जाएगा, सबसे पहले मैं यहाँ पर ओपनिंग है तो ओपनिंग लिख देते हैं बेटा फर्स्ट फर्स्ट दो हज़ार क्या है तेरह। सबसे पहले ओपनिंग, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, टू बैलेंस, टू बैलेंस क्या लिखेंगे बेटा, brought down, to balance, opening है तो to balance brought down, clear है, डन। कितने हैं अपने पास, जैसे मैंने आपको बताया थाउजेंड डिबेंचर है, हर एक डिबेंचर का कितना वैल्यू है, सौ रुपया, तो टोटल कितना हो जाएगा, एक लाख। एक लाख मेरे लिए क्या हो गया सर, नॉमिनल वैल्यू। एक लाख मेरे लिए क्या हो गया, नॉमिनल वैल्यू। इंटरेस्ट तो मिलने वाला नहीं है क्योंकि थर्टी फर्स्ट दिसंबर को ही मिल गया ना, तो अभी इंटरेस्ट मिलने वाला नहीं है। और उसका कॉस्ट कितना है यहाँ पर था नाइन्टी वन थाउजेंड मेरे लिए क्या है, कॉस्ट है, तो नाइन्टी वन थाउजेंड मेरे लिए कॉस्ट। समझ में आया बेटा? <coughs> इंटरेस्ट क्यों डैश किया, क्योंकि थर्टी फर्स्ट अभी मिला। अगर सर थर्टी फर्स्ट अक्टूबर देखा, सितंबर होता तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर से तीन महीने का मैं इसे काउंट करके वर्किंग नोट बना था। हालांकि इसमें कुछ दिया गया नहीं है, हालांकि लास्ट अभी जस्ट रिसेंटली मिला ना, अरे एक ही दिन पहले दिसंबर था थर्टी फर्स्ट दिसंबर के बाद जनवरी अभी आया, तो एक दिन का इंटरेस्ट काउंट होता नहीं, एक महीना का होता तो मैं करता, एक दिन का है तो करने की जरूरत नहीं। ये ओपनिंग हो गया, कुछ वर्किंग नोट इसके अंदर नहीं है, बस ऐसे ही छोड़ देने का। उसके बाद देखो टाइमलाइन देखो, टाइमलाइन देखो, ये हो गया जनवरी का हमने एंट्री पास कर दिया। जनवरी के अंदर क्या था बेटा, ओपनिंग स्टॉक क्या है, हमने एंट्री कर लिया। फरवरी में कुछ नहीं है, मार्च में कुछ नहीं है सर, अप्रैल में है। अप्रैल में क्या है बेटा, पीपी का मतलब होता है परचेस। कभी परचेस करेंगे बेटा, फर्स्ट अप्रैल को हम क्या करेंगे, परचेस करेंगे। देखो फर्स्ट अप्रैल को परचेस करेंगे, परचेस ऑलवेज कहाँ आता है, डेबिट साइड। तो आपको फर्स्ट अप्रैल मतलब फर्स्ट फोर टू थाउजेंड थर्टीन हम परचेस करेंगे। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, वर्किंग नोट। वर्किंग नोट ना बेटा सर, वर्किंग नोट बनाना ही पड़ेगा। हाँ ये ओपनिंग स्टॉक में भी बनाना पड़ता है, हालांकि यहाँ पर इंटरेस्ट का लास्ट ही दिया था थर्टी फर्स्ट दिसंबर और फर्स्ट जनवरी, इसके लिए नहीं बनाया। वर्किंग नोट नंबर यहाँ पर बनाते वन, हालांकि वो टाइम लाइन वाले को मैं वर्किंग नोट नहीं मानता, हालांकि वो चलेगा। इसको वर्किंग नोट वन दिया रहेगा तो भी चलेगा, नहीं लिखा रहेगा तो भी चलेगा। एक काम करते बेटा, इधर मैं वर्किंग नोट नंबर वन बना देता हूँ। इधर आ जाएगा बेटा, इधर लिखते हैं हम वर्किंग नोट, आप उसके नीचे बनाना, क्लियर है। सबसे पहले इधर मैं लिख देता हूँ डेट और यहाँ पर आ जाएगा बेटा अमाउंट, डेट और यहाँ पर लिख देता हूँ मैं अमाउंट, क्लियर है, डन। तो सबसे पहले डेट क्या है बेटा, फर्स्ट अप्रैल, तो यहाँ पर आ जाएगा फर्स्ट अप्रैल 2013 को हम कितना इन्वेस्टमेंट क्या कर रहे हैं, परचेज करेंगे, कहाँ से पता चलेगा, यहाँ से, ये रहा ऊपर आ जाता है, ये रहा फर्स्ट अप्रैल 2013 को मैं कितना कर रहा हूँ बेटा, बीस हजार। बीस हजार such as a debenture were purchase at a Dharmesh at the rate rupees ninety eight cum interest. Sir बीस हजार है, हम 98 में खरीद, अरे बीस हजार का मतलब ऊपर मैंने बताया था ना 200 डिबेंचर, हर एक डिबेंचर का वैल्यू क्या है 100, तो 200 डिबेंचर मल्टीप्लाई बाय 100 करो तो कितना आ जाएगा बीस हजार। ये बीस हजार मेरे लिए क्या है, नॉमिनल वैल्यू। तो ये जो बीस हजार है मेरे लिए कौन सा है, नॉमिनल वैल्यू है मेरे लिए बीस हजार का। सर हम डिबेंचर परचेस करेंगे तो उसकी जर्नल एंट्री क्या होती है, डिबेंचर खरीदा तो एंट्री क्या होता है सर, अपने पास परचेस किया, अभी कौन सा प्राइस है इसके अंदर, कम इंटरेस्ट, मतलब परचेस करेंगे तो इन्वेस्टमेंट आ रहा है, इंटरेस्ट आ रहा है टू बैंक, अपने को जो पैसा मिलेगा ये वाला मिलेगा बैंक, मतलब ये जो 200 मल्टीप्लाई बाय 98 करेंगे तो अपने को करीब तेरह हज़ार सॉरी उन्नीस हज़ार छः सौ आएगा। ये उन्नीस हज़ार छः सौ कौन सा वाला अमाउंट मिला अपने को, ये वाला बैंक, हम इतना पैसा पे करेंगे, क्लियर है। कम इंटरेस्ट मतलब उसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड है, तो हमें इन्वेस्टमेंट और इंटरेस्ट का पैसा निकालना है, बहुत ही सिंपल है। तो यहाँ पर देखो, तो यहाँ पर हमने वर्किंग नोट बनाया तो अपने को पता चल गया, आप खरीद रहे, खरीद परचेस करेंगे तो investment account debit, interest account debit to bank account. तो इंटरेस्ट और इन्वेस्टमेंट कहाँ पर है, डेबिट, तो उसकी डेबिट साइड है, किसका नाम आएगा, बैंक, पता ही रहेगा आपको, डेबिट है तो डेबिट में किसका नाम लिखेंगे, टू बैंक अकाउंट का क्या लिखेंगे नाम। अभी आप पहला समय तो यहाँ पर ब्रैकेट में लिख देता हूँ मैं परचेज, क्या लिख देता हूँ, परचेज। मैं क्या कर रहा हूँ बेटा, परचेज करूँगा। वर्किंग नोट नंबर वन, कितना डिबेंचर परचेज कर रहा हूँ बेटा, दो सौ डिबेंचर, दो सौ डिबेंचर मल्टीप्लाई बाय रुपीज कितना है बेटा, 98। 98 क्या है बेटा, ये कम इंटरेस्ट, 98 क्या है बेटा, ये कम इंटरेस्ट मतलब उसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड है। तो 200 मल्टीप्लाई बाय 98 अगर हम करते हैं तो अपने को आंसर मिलेगा 19,600 रुपया मिलेगा। ये 19,600 क्या है, मैंने ये इतना पैसा पे किया, ये जो आएगा मेरा कम इंटरेस्ट का मतलब होता है ये मैंने पैसा क्या कर दिया, पे किया। ये जो मैंने है अमाउंट मैंने क्या कर दिया, पे किया। अमाउंट पे किया मतलब कितना पैसा पे किया, इंटरेस्ट का पैसा और कॉस्ट का पैसा दोनों का मिला के मैंने इतना पैसा पे किया। अभी मेरे को दोनों अलग अलग चाहिए, अभी इंटरेस्ट निकालना है तो सबसे पहले इधर देखो, इधर आ जाएगा इंटरेस्ट। इंटरेस्ट कैसे मिलेगा इंटरेस्ट, नॉमिनल वैल्यू कितना था 20,000। अरे नॉमिनल वैल्यू सर 20,000 कहाँ पर है, इंटरेस्ट हमेशा नॉमिनल वैल्यू पे मिलता है, इंटरेस्ट हमेशा किस पे मिलता है, नॉमिनल। 20,000 है, मल्टीप्लाई कितना परसेंट डिबेंचर था यहाँ पर दिया ही है, कितना परसेंट है, 12% डिबेंचर, तो 12 अपॉन कितना आता है 100, मल्टीप्लाई बाय लास्ट टाइम अपने को डिबेंचर कभी मिला था, लास्ट टाइम अपने को डिबेंचर मिल रहा था सर 31 दिसंबर, 31 दिसंबर। देखो due date of interest last में 31 दिसंबर, दिसंबर मतलब कभी आएगा जनवरी फरवरी मार्च, समझ में आया। लास्ट टाइम अपने को कभी मिला था 31 दिसंबर, दिसंबर मतलब जनवरी फरवरी और मार्च, अप्रैल आएगा नहीं, अप्रैल को तो हम खरीदे, तो कितना महीना का बचा, 3 महीना, कितना महीना बचा, 3 महीना, 3 अपॉन क्या आ गया 12। समझ में आया, समझ में आया 3 अपॉन 12 कैसे आया, क्योंकि हम कभी खरीद रहे बेटा फर्स्ट अप्रैल, अप्रैल मतलब लास्ट टाइम कभी मिला था दिसंबर, जनवरी फरवरी मार्च, अप्रैल आएगा नहीं, अरे अप्रैल तो स्टार्ट हो रहा है, क्लियर है। तो कितना महीना है 3 अपॉन 12, 0 0 कट करो, 0 0 कट करो, 0 0 कट करो, आ, ये 200 मल्टीप्लाई बाई 3 कितना आ जाएगा 600, 3 2 ज़ा 6, तो कितना आ गया सर 600 रुपया मेरे को क्या मिला सर, इंटरेस्ट मिला। तो इंटरेस्ट कितना मिला सर मेरे को 600 रुपया इंटरेस्ट मिला। अभी मेरे को कॉस्ट चाहिए, कॉस्ट चाहिए तो कैसे मिलेगा, तो यहाँ पर देखो कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट सभी को फॉर्मूला पता ही है। ये जो मेरे लिए आया क्या है अमाउंट पेड, उसमें से क्या करना है सर मेरे को इंटरेस्ट का पैसा क्या करके रखना है, माइनस करना है। इंटरेस्ट का पैसा क्या करके रखना है, माइनस। तो ये जो 600 रुपया उसमें इंटरेस्ट का पैसा माइनस कर दो तो कितना आएगा सर अपने को 19,000 रुपया मेरे को मिलेगा। तो कॉस्ट कितना आ गया सर मेरे को 19,000 रुपया मेरे को मिल गया। समझ में आया बेटा कैसे आया? एक और करेंगे तो आपको आइडिया है। कम इंटरेस्ट लो, उसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड था, 200 डिबेंचर 98 करोगे तो 19,600 आया, इंटरेस्ट का पैसा 600 रुपया आया। और हमें को क्या चाहिए, कम इंटरेस्ट, मतलब कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट कैसे मिलेगा, अमाउंट पेड माइनस क्या करना पड़ेगा, इंटरेस्ट। देखो यहाँ पर हमने किया ही था ना, अमाउंट पेड माइनस इंटरेस्ट, कहाँ गया <coughs> Cum interest, cost of investment क्या रहेगा, cum interest price minus accrued interest, वही हो कम इंटरेस्ट पे अमाउंट पेड, मतलब जितना पैसा हमने पे किया माइनस क्या करना पड़ेगा, अमाउंट पेड। तो यहाँ पर आप चाहिए तो Cum Interest Price भी लिख सकते हो, अमाउंट पेड की बदले cum interest price, cum interest price minus क्या रहेगा सर, इंटरेस्ट। क्लियर है? तो आप ऐसे लिखो तो भी चलेगा। ये वर्किंग नोट क्या हो गया, वन हो गया डेट। अभी सेकंड पे बढ़ते तो यहाँ पर सेकंड क्या बोल रहे हैं सर, हमें टाइमलाइन देखना है। टाइमलाइन देखो बेटा, ये हो गया, अभी आगे देखो ये भी हो गया, अप्रैल चला गया सर। अभी परचेज सेल्स में प्रॉफिट लॉस नहीं होता, जब सेल्स करेंगे तभी होता, परचेज में प्रॉफिट लॉस नहीं होता, सेल्स में मई जून जुलाई अगस्त सितंबर, चलो भाई लोग सितंबर आ गया। फर्स्ट सितंबर को क्या करेंगे, सेल करेंगे। तो यहाँ पर लिख दो सर सेल करेंगे तो सेल्स ऑलवेज क्रेडिट साइड। तो यहाँ पर आएगा फर्स्ट सितंबर, सितंबर मतलब कौन सा महीना, नौवां महीना, सितंबर के बाद अक्टूबर, बराबर। फर्स्ट सितंबर 2013 सेल्स करेंगे तो इधर किसका नाम आएगा, बाय बैंक अकाउंट का क्या आ जाएगा, नाम आ जाएगा। और क्या करेंगे, सेल्स करेंगे। तो इसके ब्रैकेट में खाली अभी मैं समझने के लिए लिख रहा हूँ, सेल्स करेंगे। क्लियर है, यहाँ पर आ जाता है सेल्स करेंगे। क्लियर हम तो हम फर्स्ट सितंबर 2013 को क्या करेंगे, सेल करेंगे। तो यहाँ पर आएगा डेट, डेट लिख दो यहाँ पर फर्स्ट सितंबर 2013 को हम कितना सेल करेंगे बेटा, किधर दिया गया, यहाँ पर दिया गया सितंबर को, ये रहा। फर्स्ट सितंबर को कितना करेंगे, thirty thousand such debenture were sold, तीस हज़ार डिबेंचर क्या करेंगे, सेल करेंगे। तो मेरे पास से यहाँ पर नॉमिनल वैल्यू कितना है, तीस हज़ार, तो तीस हज़ार मेरे पास से क्या आएगा, जाएगा वर्किंग नोट नंबर टू। क्लियर है बेटा? तो यहाँ पर वर्किंग नोट नंबर क्या आ जाएगा, टू। तो यहाँ पर चाहिए तो लिख देना वर्किंग नोट नंबर टू। तो हम कितना करेंगे, तो नाइन्टी सिक्स है ना, नाइन्टी सिक्स एक्स इंटरेस्ट। तो बेटा तीस हज़ार है तो कितना रहेगा, तीन सौ डिबेंचर ना, जाहिर सी बात है एक डिबेंचर का वैल्यू सौ रुपये, तो तीन सौ डिबेंचर है। हम इसको कितने में सेल करेंगे, नाइन्टी सिक्स एक्स इंटरेस्ट। तो यहाँ पर आएगा, तो यहाँ पर आएगा बेटा थ्री हंड्रेड डिबेंचर मल्टीप्लाई रुपीस कितना है बेटा, नाइन्टी सिक्स, क्या है बेटा ये ex interest price, ninety six ex interest price. चलो तो एक काम करो बेटा, 300 मल्टीप्लाई बाय 96 करो, कितना आ जाएगा सर, अट्ठाईस हज़ार आठ सौ रुपये आ गए। ये एक्स इंटरेस्ट मतलब उसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड नहीं है, मतलब एक्स इंटरेस्ट मतलब ये डायरेक्टली मेरे लिए क्या हो गया बच्चा, ये कॉस्ट हो गया अट्ठाईस हज़ार आठ सौ। कितने में सेल करेंगे, अट्ठाईस हज़ार आठ सौ रुपये में सेल करेंगे। अभी मेरे को क्या निकालना है, इंटरेस्ट। तो इंटरेस्ट निकालना बहुत ही सिंपल है। चलो इंटरेस्ट तो यहाँ पर आ जाएगा बेटा तीस हज़ार, क्योंकि नॉमिनल वैल्यू तो अपना थर्टी थाउजेंड है ना, इंटरेस्ट हमेशा किस पे मिल रहा है nominal, thirty thousand multiply by twelve upon hundred, क्योंकि ये ट्वेल्व परसेंट है तो। और कितना महीना हुआ देखो, दिसंबर को मिला था, जनवरी फरवरी, देखो यहाँ से अगर आप करोगे <clears throat> दिसंबर, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त, सितंबर आएगा नहीं क्योंकि फर्स्ट सितंबर को सेल किया। तो कितना महीना हो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, eight is to twelve, clear है। ट्वेल्व ट्वेल्व क्या कर दो, कैंसिल कर दो, zero zero cancel, zero zero cancel, three hundred multiply कितना करना है एट, तो कितना आ गया सर अपने को दो हज़ार चार सौ रुपये अपने को आ गए। किसका आया सर ये पैसा, इंटरेस्ट का है। अभी अपने को टोटल कॉस्ट वगैरह निकालने की जरूरत नहीं, हालांकि आपको निकालना है तो निकालो, वरना यहाँ तक सम करोगे चला ही जाएगा। इंटरेस्ट मिल गया दो हज़ार चार सौ रुपये, इधर लिख दो दो हज़ार चार सौ रुपया, बस। कुछ इसके अंदर एक्स्ट्रा वगैरह लिखने की जरूरत नहीं। अभी तुम बोलोगे सर टोटल अपने को कितना पैसा, मतलब यहाँ पर अगर आपको लिखना रहेगा तो अगर आपको समझ आपकी जानकारी के लिए, और टोटल अमाउंट रिसीव, तो टोटल अमाउंट मेरे को कितना पैसा रिसीव हुआ कैसे पता चलेगा टोटल अमाउंट कितना पैसा रिसीव, ये जो ex interest price, ex interest price plus क्या रहेगा मेरे लिए इंटरेस्ट, तो एक्स इंटरेस्ट मतलब अट्ठाईस हज़ार आठ सौ प्लस दो हज़ार चार सौ, तो मेरे को टोटल इकतीस हज़ार दो सौ रुपया मेरे को रिसीव हुआ। ये आपकी जानकारी के लिए आपको लिखना रहेगा तो लिखो, नहीं लिखना रहेगा तो नहीं लिखो। पर अभी मेन मेन चीज क्या होता है सर, प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ कैसे पता चलेगा, तो working note number three, working note number क्या आ जाएगा थ्री। क्यों सर, अपने को पता तो चलना चाहिए प्रॉफिट हुआ लॉस हुआ, हमने बेचा, जाहिर सी बात है प्रॉफिट ही हुआ है यहाँ पर। वर्किंग नोट नंबर थ्री क्या हुआ, अभी प्रॉफिट या तो लॉस आएगा, profit slash loss on sale of investment. कभी हम सेल करेंगे बेटा <coughs> फर्स्ट सितंबर 2013 को, क्लियर है। हम जब भी सेल करेंगे तो प्रॉफिट हुआ लॉस हुआ कैसे पता चलेगा, तो देखो एक फॉर्मूला मैंने बताया था आपको, याद होगा कि नहीं याद होगा, पहले ही मैंने बताया था आपको, अगर एक बार खाली देख लेते ना स्टार्टिंग का लेक्चर आपको समझ आ। Cost price is equal to number of number of security sold upon total number of security multiply by total cost of investment at the date of sale. मतलब total number of security sold, हमने कितना सेल करेंगे बेटा यहाँ पर तीन, मतलब ये जो तीन सौ सेल करेंगे बराबर ना, तीन सौ टोटल अपने पास कितना है ये तीन सौ और ये अपने पास एक लाख बीस हज़ार, तो यहाँ पर हम तीन सौ सिक्योरिटी, मतलब यहाँ पर अगर डायरेक्ट आप ऐसे लिखोगे तीस हज़ार और यहाँ पर आप लिखोगे अगर एक लाख बीस हज़ार, तो जैसे अगर यहाँ पर मैं आपको लिखता हूँ देखो, तो यहाँ पर आएगा देखो अपने पास total number of security sale कितने का किया, तीस हजार। Total nominal value, nominal value देखो यहाँ पर, ये देखो बेटा समझो इधर, number of security sold, number कितने थे अपने पास टोटल, हम तीन सौ मल्टीप्लाई बाय सौ करेंगे, कितना आएगा मेरे पास तीस हज़ार आएगा। और टोटल मेरे पास सिक्योरिटी कितने का, एक लाख बीस हज़ार, एक लाख बीस हज़ार मतलब मेरे पास सिक्योरिटी कितना है बारह सौ मल्टीप्लाई सौ करो तो एक लाख बीस हज़ार। क्लियर है? तो डायरेक्ट मैंने अब ये लिखो या तो ये लिखो, कान ऐसे पकड़ो ऐसे पकड़ो, डायरेक्ट इधर एक लाख बीस हज़ार लिखोगे तो भी यही होगा। देखो ये चार जीरो चार जीरो मतलब तीन जीरो तीन जीरो क्या हो जाएगा माइनस, समझ में आया। तीस सिक्योरिटी सेल कर रहा हूँ, मेरे पास कितना है एक सौ बीस, मतलब क्लियर है एक लाख बीस हज़ार, मतलब मैं थर्टी सिक्योरिटी सेल कर रहा हूँ, मतलब सौ वैल्यू है, मतलब एक एक जीरो और माइनस करो तो मतलब अगर यहाँ पर मैं आपको करके बताऊँ, मैं तीन सौ सेल कर रहा हूँ, मेरे पास कितना है एक हज़ार दो सौ है। अगर इसको और जीरो जीरो माइनस करूँ और जीरो जीरो में माइनस करूँ तो थ्री अपॉइंट ट्वेल्व आएगा। आप ऐसे लिखो या तो जैसे मैंने लिखा वैसे देखो, अगर आपकी मर्जी ऐसे लिखना है ऐसे, तो मतलब मेरे पास कितना था तीस हज़ार था और ये कितना था एक लाख बीस हज़ार। तीस हज़ार का सिक्योरिटी सेल किया और टोटल मेरे पास है एक लाख बीस हज़ार। सर कैसे मिला रहे, ये रहा ना बेटा, मेरे पास कितना सेल किया मैंने तीस हज़ार और टोटल मेरे पास कितना है एक लाख प्लस बीस, एक लाख बीस हज़ार का। तो यही हुआ, कान ऐसे पकड़ो ऐसे पकड़ो, इसमें जीरो जीरो माइनस कर दोगे तो भी चलेगा। अभी टोटल कॉस्ट, टोटल कॉस्ट कितना था ये रहा नाइन्टी वन थाउजेंड प्लस उन्नीस हज़ार। ये सेल किया उसका नहीं गिनना है, सेल किया उसका नहीं गिनना, नाइन्टी वन और उन्नीस, टोटल मेरे पास कितना एक लाख दस हज़ार का है, तो मल्टीप्लाई कितना आएगा एक लाख दस हज़ार रुपये का है। क्लियर है, डन, समझ में आ गया इस फॉर्मूला। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ फॉर्मूला। सबसे पहले फॉर्मूला क्या था बेटा, number of number of security sold, number of security क्या है सोल्ड, और यहाँ पर number of total security multiply by total cost of investment, total cost of क्या है investment, total cost of investment कितना है एक लाख दस हज़ार। सर यहाँ पर नंबर ऑफ सिक्योरिटी लिखो ना, अरे नंबर ऑफ सिक्योरिटी मतलब माइनस कर दो ना, ये सौ था तो सौ से माइनस कर दो तो कितना आ जाएगा नंबर ऑफ सिक्योरिटी तीन सौ, और टोटल कितना था एक लाख बारह सौ सिक्योरिटी, और मल्टीप्लाई बाय एक लाख दस हज़ार। एक काम करो और जीरो दो जीरो दो जीरो माइनस हो गया, तो कितना आएगा सर, एक काम करो इसको मल्टीप्लाई कर दो, वन वन चार जीरो डिवाइड बाई बारह, सिक्स सिक्स आ रहा है ना, तो एक काम करो three multiply by one one three multiply by एक लाख दस हज़ार करो, कितना आएगा सर? तीन लाख तीस हज़ार डिवाइड बाई बारह। तो डिवाइड बाई मैं क्या करता हूँ, बारह कर देता हूँ, तो कितना आएगा sir? Twenty seven thousand five hundred. कितना आया sir? Twenty seven thousand five hundred. ये क्या था मेरे लिए? कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट। ये मैंने क्या फाइंड किया बच्चे लोग? Cost of investment, cost price. तो यहाँ पर मैंने क्या फाइंड किया? कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट। तो यहाँ पर आ जाएगा मेरे लिए कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट। तो कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट मेरे लिए कितना है? Twenty seven thousand five hundred. और मैंने इसको कितने में बेचा? ये सत्ताईस हज़ार वाला कितने में बेचा मैंने? अट्ठाईस हज़ार आठ सौ में बेचा। मतलब प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है? जाहिर सी बात है मेरे को क्या हो रहा है सर? प्रॉफिट हो रहा है। तो यहाँ पर आएगा profit on sale of investment. कैसे पता चला? ये जो मेरे लिए sales price minus cost price, तो कॉस्ट प्राइस कितना था मेरे लिए? अभी मैंने कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट कितना था? Twenty seven thousand five hundred. और मैंने उसको फाइनली कितने बेचा था? अट्ठाईस हज़ार आठ सौ में बेचा। कितने बेचा था? अट्ठाईस हज़ार आठ सौ रुपये में बेचा था। तो माइनस अट्ठाईस हज़ार आठ सौ करोगे तो मेरे को कितने का प्रॉफिट हो रहा है? तेरह सौ रुपये का क्या हो रहा है? प्रॉफिट हो रहा है। तो ये मेरे लिए क्या हो गया? प्रॉफिट। और मैंने बताया था प्रॉफिट आएगा तो याद रखना प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट क्या होता है? क्रेडिट। प्रॉफिट आएगा तो क्या होता है? टू। ये जर्नल एंट्री लिख रहा हूँ। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट क्या होता है? क्रेडिट तेरह सौ रुपये। और डेबिट में किसका नाम आता है सर? Investment account. किसका नाम आता है बच्चा? Investment Account का नाम आता है। कितने से आ जाएगा? तेरह सौ रुपये से आ जाएगा। याद रखना बेटा, ये मैंने जर्नल एंट्री लिखी है। क्या लिखी है बच्चा लोग? ये जर्नल एंट्री लिखी है। सर आपने बताया नहीं। अरे बच्चा ये बताया हुआ ही है मैंने आप लोग को। किधर गया ये? लॉस हुआ, प्रॉफिट हुआ। प्रॉफिट हुआ तो मैंने बताया था profit and loss account credit debit में किसका नाम आएगा? Investment. Sales price minus cost price. तो मेरे लिए प्रॉफिट हो गया। देखो ना यहाँ पर मैंने सेम ही तो लिखा है बच्चे लोग, कुछ अलग नहीं लिखा है। Sales price minus cost price, तो अट्ठाईस हज़ार आठ सौ में से सत्ताईस हज़ार पाँच सौ माइनस करो, तेरह सौ रुपये का मेरे को क्या हो गया? प्रॉफिट आ गया। Investment account debit to profit. Investment कहाँ पर है? डेबिट। तो इन्वेस्टमेंट की कहाँ लिखना है? इन्वेस्टमेंट कहाँ पर है? डेबिट। तो इन्वेस्टमेंट की कहाँ लिखना है बच्चे लोग? Debit side. इन्वेस्टमेंट कहाँ पर है? डेबिट। तो इन्वेस्टमेंट की कहाँ लिखना है? डेबिट। कभी प्रॉफिट हो रहा है फर्स्ट किसका नाम आएगा, to profit and loss account, और ब्रैकेट में क्या लिख देना, प्रॉफिट। वर्किंग नोट नंबर क्या है बेटा, थ्री ना, वर्किंग नोट नंबर थ्री, और ये सब में डैश। प्रॉफिट कितना हुआ सर मेरे को, तेरह सौ रुपये का प्रॉफिट। डायरेक्ट किस में आ जाएगा सर, कॉस्ट में आ जाएगा, बाकी सब में क्या आ जाएगा, डैश। समझ में आया बच्चे लोग, प्रॉफिट डायरेक्टली किस में आ जाएगा, ये कॉस्ट में चला जाएगा, क्योंकि इंटरेस्ट भी नहीं है, नॉमिनल वैल्यू भी नहीं है। तो ये Investment Account डेबिट, तो Investment Account डेबिट, क्रेडिट में किसका नाम आएगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। तो इन्वेस्टमेंट डेबिट है, डेबिट में डेट लिखा, working note number three, nominal value कुछ नहीं, डायरेक्ट यहाँ पर लिखो तेरह सौ रुपये लिख दो। क्लियर है, खत्म हो गया यहाँ पर। समझ में आया बच्चा? आगे बढ़ते बच्चा, आगे क्या बोल रहे हैं देखो, ये भी हो गया, ये भी हो गया। अभी वर्किंग नोट नंबर जो भी रहेगा अपना फोर आएगा, ये वर्किंग नोट नंबर थ्री था, वही वर्किंग नोट जो भी रहेगा अपने वर्किंग नोट नंबर क्या आ जाएगा, फोर। ये पहला समय इसके लिए आपको थोड़ा डिफिकल्ट लगता रहेगा। अभी एक और देखो, आप सेल्स का देखोगे तो आपको क्लियरली आइडिया आ जाएगा। अभी देखो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं बेटा, यहाँ पर आ, ये रहा, अभी ये भी हो गया, ये भी हो गया, सितंबर अक्टूबर, अभी दिसंबर, दिसंबर को क्या कर रहे थे, ये रहा, अक्टूबर में कुछ नवंबर, दिसंबर में क्या करेंगे सेल्स, और लास्ट में इंटरेस्ट है। क्लियर है, सेल्स कभी करेंगे सर फर्स्ट, देखो ये रहा फर्स्ट दिसंबर को हम पचास हज़ार रुपये का क्या करें, डिबेंचर सेल करेंगे, नाइन्टी नाइन कम इंटरेस्ट, मतलब उसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड है। क्लियर है, तो सर ये पचास हज़ार है तो कितना आएगा, पाँच हज़ार डिबेंचर मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, तो हो गए टोटल पचास हज़ार। क्लियर है, तो एक काम करेंगे, सेल्स करेंगे, सेल्स ऑलवेज कहाँ होता है, क्रेडिट साइड। क्लियर है, तो यहाँ पर लिखते हैं सेल्स, जैसे हमने लिखा था यहाँ पर फर्स्ट दिसंबर, तो ये हो गया। तो अभी यहाँ पर इसके नीचे लिख देते हैं फर्स्ट दिसंबर, तो यहाँ पर फर्स्ट दिसंबर मतलब बारहवां महीना दो हज़ार तेरह, मतलब सेम ईयर को ही हो रहा है। सेल्स करेंगे तो बाई सेल्स करेंगे तो पैसा आएगा बैंक अकाउंट, और यहाँ पर ब्रैकेट में लिख दो sales account. Working note number four, clear है, वर्किंग नोट नंबर फोर कितने का सेल करेंगे, पचास हज़ार रुपये का क्या कर रहे थे, सेल कर रहे थे। तो यहाँ पर वर्किंग नोट नंबर फोर, तो यहाँ पर आ जाएगा वर्किंग नोट नंबर फोर। क्लियर है, डेट क्या है सर यहाँ पर, फर्स्ट ट्वेल्व टू थाउजेंड थर्टीन, बराबर ना, पहली तारीख बारहवां महीना और दो हज़ार तेरह। क्लियर है, हम कितने का सेल करेंगे सर यहाँ पर, पाँच हजार रुपये का डिबेंचर की, सॉरी पाँच सौ, five hundred debenture multiply rupees ninety nine, ninety nine क्या है बच्चा, कम इंटरेस्ट, मतलब उसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड है। नाइन्टी नाइन क्या है, कम इंटरेस्ट। क्लियर है, तो एक काम करते हैं, चलो निकालते हैं। तो पाँच सौ डिबेंचर है, नाइन्टी नाइन Cum Interest Price, तो मतलब टोटल वैल्यू कितना है सर इसका, फोर्टी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ये मेरे लिए क्या है, टोटल कॉस्ट, ये मेरे लिए क्या है, टोटल कॉस्ट, या तो अमाउंट पेड लिखो तो भी चलेगा। अभी मेरे को क्या चाहिए, इंटरेस्ट चाहिए।
तो इंटरेस्ट कैसे मिलेगा अपने पास, ये पचास हज़ार रुपये nominal value multiply by twelve percent, twelve upon hundred. कितना महीना हुआ सर? देखो ध्यान से, ग्यारह महीना हुआ। कैसे? लास्ट टाइम थर्टी फर्स्ट दिसंबर को, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर, दिसंबर है नहीं, कितना महीना? एक, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, कितने महीने हुए? ग्यारह। तो मेरे को इंटरेस्ट कितने महीने का बाकी? इलेवन ट्वेल्व, ट्वेल्व ट्वेल्व क्या हो गया? Cancel, zero zero cancel, eleven five ज़ा फिफ्टी फाइव, कितना आया सर? ये आ गया मेरे लिए पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये। कितना आया सर? पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये मेरे लिए इंटरेस्ट आ गया। तो इंटरेस्ट में लिख दूँ पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये इंटरेस्ट आ गया। अभी मेरे को क्या चाहिए? कॉस्ट चाहिए। तो कॉस्ट, कॉस्ट ऑफ कॉस्ट कैसे मिलेगा सर? ये cum interest, cum interest price minus क्या करना पड़ेगा मेरे को, इंटरेस्ट का पैसा क्या करना पड़ेगा, माइनस। तो Cum Interest Price में से तो forty nine thousand five hundred minus five thousand five hundred कितना आया सर? फोर्टी फोर थाउजेंड। देखो आपको ये सिंपल लगा रहेगा, क्यों? क्योंकि एक बार कर दिया ना तो कितना आया सर? फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ मेरे लिए आ गया। कॉस्ट कितना था? अरे सर हो गया, नहीं बच्चा नहीं। Working note number five, profit हो रहा है कि लॉस हो रहा है? तो यहाँ पर लिखो वर्किंग नोट नंबर फाइव, प्रॉफिट या तो लॉस हो रहा है, तो यहाँ पर देखो वर्किंग नोट नंबर फाइव क्या लिखना है? वर्किंग नोट नंबर फाइव, प्रॉफिट हो रहा है या तो लॉस हो रहा है, loss on sale of investment. कभी सेल करेंगे? ऑन फर्स्ट ट्वेल्व टू थाउजेंड थर्टीन, मतलब फर्स्ट दिसंबर टू थाउजेंड थर्टीन को अपने को प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है, अपने को फाइंड करना है। तो सर फॉर्मूला बहुत ही सिंपल था, क्या था याद है आपको? देखो क्या था, नंबर ऑफ, सबसे पहले यहाँ पर, सबसे पहले यहाँ पर आते हैं cost, cost of investment is equal to number of security sold upon number of total security. समझ में आया? Number of security sold upon में टोटल सिक्योरिटी। देखो अभी नंबर ऑफ सिक्योरिटी सोल्ड, मैंने कितने की सिक्योरिटी सोल्ड की? मैंने 500 सिक्योरिटी सोल्ड की। सिंपल सी बात है सर, पचास हज़ार की थी, हर एक की वैल्यू सौ रुपया है, तो टोटल कितनी आ जाएगी? 500 सिक्योरिटी सोल्ड की। अभी मेरे पास कितनी सिक्योरिटी बची है? देखो अभी बच्चे बोले कि सर 1200 सिक्योरिटी, नहीं बच्चा 1200 नहीं है, ये एक लाख प्लस बीस कितना था, एक लाख बीस हजार। एक लाख बीस में से बच्चा मैंने ये तीस, ये इसको भूल जाओ, ये तो अभी का है, तीस मैंने ऑलरेडी क्या कर दी थी, बेच दी, मतलब मेरे पास कितनी बची थी, खाली नौ सौ सिक्योरिटी। समझ में आ रही है कि नहीं आ रहा है? ये तुम बोलोगे सर ये एक लाख, ये एक लाख और ये बीस, मतलब मेरे पास एक लाख बीस हज़ार की सिक्योरिटी है, पर मैंने बच्चा लोग ये तीस हज़ार की तो बेच दी, सर ये पचास हज़ार की बेची, अरे पचास हज़ार की तो अब भी बेच रहा हूँ, अब भी बेच रहा हूँ, तो अब भी तो प्रॉफिट एंड लॉस निकाल, इसका अभी नहीं करना है तो इसी दिन को, ये तो मैं इसी दिन को काउंट कर रहा हूँ ना, इसके बाद इसके पहले देखो, ये दिन को भूल जाओ, ये दिन को भूल जाओ, ये वाले को पूरे को भूल जाओ बच्चा, ये पूरे को भूल जाओ, ये जो है ना इसको क्या करना है आपको भूल जाना। इसको अगर मैं पेंट करके आपको अगर हाईलाइट करके बता दूं, इसको आपको भूल जाना है, ये जो है ना इसको भूल जाना है, क्योंकि ये तो मैंने क्या कर दिया, ये तो इस दिन की बात हो रही है, इस दिन को भूल जाओ, इस दिन को भूल जाना है अपने को, क्या करना है, इस दिन को भूल जाना है। इसके पहले कितना था अपने पास, एक लाख बीस, और ये मेरे पास कितना था, ये तीस हज़ार माइनस कर दिया, तो मेरे पास कितने का सिक्योरिटी था, एक लाख तीस में से एक लाख बीस, नब्बे हज़ार, और हर एक सिक्योरिटी का वैल्यू कितना है, सौ रुपया, तो जीरो जीरो माइनस कर दिया, कितना है मेरे पास, नौ सौ सिक्योरिटी। समझ में आया कैसे नौ सौ सिक्योरिटी आया, समझ में आया कैसे नौ सौ सिक्योरिटी आया? एक लाख बीस में से मैंने तीस हज़ार का ऑलरेडी सिक्योरिटी बेच दिया, तो मेरे पास कितना है, नौ सौ सिक्योरिटी। ये आया मल्टीप्लाई क्या है, total cost of investment, total देखो फॉर्मूला देखना, multiply by total cost of investment on the date of sale, on date of sale, total cost of investment on date of sale. तो अभी टोटल कॉस्ट, टोटल कॉस्ट कितना था अभी तुम बोलोगे, देखो ये सर टोटल कॉस्ट ये रहा एकदम अपने आंखों के सामने, ये आ गया। देखो अभी करना कुछ नहीं है, इसको भूल जाना, इसको भूल जाना। टोटल कॉस्ट, ये कॉस्ट को ऐड करो, 91 प्लस उन्नीस हज़ार, सर इसको गिनना है, हाँ इसको गिनना है ना, ये उस दिन को नहीं है उसके पहले वाले का है, प्लस तेरह सौ कितना है, एक लाख ग्यारह हजार तीन सौ। अभी जो स्मार्ट बच्चे रहेंगे उसको पता रहेगा कितना है सर, एक लाख ग्यारह हजार तीन सौ, एक लाख ग्यारह हजार तीन सौ सर, एक लाख ग्यारह हजार तीन सौ प्लस ये मैंने बेच दिया तो ये तो मेरे पास है नहीं, तो इसको माइनस कर दो, अट्ठाईस हजार आठ सौ को क्या कर दूँ, माइनस कर दूँ, माइनस अट्ठाईस हजार आठ सौ। क्लियर है? ये मेरे पास है, ये मैंने क्या किया, परचेस किया, ये मैंने परचेस कर दिया, ये मैंने क्या कर दिया, सेल। मतलब total cost of investment on the date of sale, मतलब मेरे पास अभी तक कितने का बचा, जैसे अगर इसका भी चलो पूरा फुल फॉर्म में लिख रहे थे तो इधर भी फुल फॉर्म में लिख देता हूँ, इसका आपको समझ में आ गया।
बारह सौ था, बारह सौ में से मैंने तीन सौ बेच दिया। क्लियर है, डन। तो मतलब मेरे पास कितना है, पाँच सौ सिक्योरिटी और बचा नौ सौ और मल्टीप्लाई। एक काम करो, एक लाख ग्यारह हज़ार तीन सौ माइनस अट्ठाईस हज़ार आठ सौ माइनस एक लाख ग्यारह हज़ार तीन सौ माइनस अट्ठाईस हज़ार आठ सौ कितना है, eighty two five hundred. Clear है, done. Zero zero minus zero zero minus zero zero minus, multiply क्या करना है, eighty two five multiply by five divide by nine. कितना आया सर मेरे पास, इसका जो कॉस्ट कितना आया सर, forty five thousand eight three three. ये मेरे लिए क्या आ गया, cost of investment. Cost of investment cost कितना था, forty five eight three three, और मैंने कितने में बेचा, फोर्टी फोर थाउजेंड। मैंने कितने में सेल किया है बच्चा, कॉस्ट कितना है फोर्टी फोर और मैंने कितने में था फोर्टी फाइव एट थ्री थ्री। एक बार मैं चेक कर लूँ, forty five eight three three और मैंने कितने में बेचा, फोर्टी फोर में। तो मेरे को प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है सर, मेरे को तो लॉस हो रहा है। तो लॉस कैसे समझ में आया, <coughs> cost price, cost price sorry cost ये रही मेरे लिए, cost price minus sales price. Cost मेरे लिए है forty five eight three three और मैंने फाइनली कितने में बेचा, फोर्टी फोर में बेचा। कितने में बेच रहा था, माइनस फोर्टी फोर थाउजेंड में मैंने क्या कर दिया, सेल कर दिया। मतलब मेरे को कितने का लॉस हो रहा है, one thousand eight three three का मेरे को लॉस। ये मेरे को क्या हो रहा है, लॉस। और लॉस ऑलवेज कहाँ आता है, डेबिट से। इसकी जर्नल एंट्री में लिख दूँ, लॉस जर्नल एंट्री, इधर मैं लिख देता हूँ इसकी जर्नल एंट्री। आपको ऐसे लिखना नहीं है, जस्ट खाली बता रहा हूँ। जर्नल एंट्री क्या रहेगा, लॉस ऑलवेज कहाँ आता है, debit side. Profit and loss account क्या होता है, डेबिट। कितने से होगा सर, अगर प्रॉफिट होता तो क्रेडिट होता, डेबिट में। क्रेडिट में किसका नाम आता है सर, Investment Account का नाम आएगा वन एट थ्री थ्री। समझ में आया कि नहीं आया, ये रहा, आया बेटा, कहाँ गया, ये रहा। मैंने एक जर्नल एंट्री आपको बता देता हूँ। लॉस होगा तो profit and loss account debit to investment. Clear है कितने का आया सर, तो इन्वेस्टमेंट कहाँ पर है, क्रेडिट, तो क्रेडिट। <coughs> तो इधर लिखो by profit and loss account. Profit हुआ कि लॉस हुआ, लॉस हुआ। वर्किंग नोट नंबर फाइव, इसमें डैश करो वन एट थ्री थ्री। क्लियर है, done. One eight three three rupees का मेरे को लॉस। चलो हो गया सर सम, यस हो गया। अभी लास्ट में क्या करना है सर, इसको टैली कर देना है। टैली करते समय याद रखना, सबसे पहले काम करते हैं नॉमिनल वैल्यू को टैली कर देते हैं। सबसे पहले कौन सी साइड का नॉमिनल वैल्यू ज़्यादा है, इसको थोड़ा सा मैं ऊपर ले लेता हूँ बेटा, नहीं दिखना भी चाहिए ना आपको नॉमिनल वैल्यू की तरह। ये रहा, तो इधर लिख देता हूँ। ये नॉमिनल वैल्यू कितना है सर, एक लाख बीस हज़ार, तो इधर आ जाएगा एक लाख बीस हज़ार। इधर भी लिख दो बेटा एक लाख बीस हज़ार।
एक लाख बीस हज़ार, एक लाख बीस, और ये माइनस करो एक लाख बीस, ये पचास और तीस अस्सी, तो मतलब चालीस ही बचेगा ना, पचास प्लस तीस अस्सी माइनस एक लाख बीस, तो कितना आया सर, चालीस हज़ार बचा। कभी आया सर ये thirty first December, thirty first December, December मतलब twelve, thirty first twelve two thousand thirteen, clear है। इसको नाम क्या लिखना है, by balance carry down. Sir brought down क्यों नहीं, अरे ओपनिंग को ब्रॉड डाउन होता है, क्लोजिंग को क्या होता है, ओपनिंग होता तो ब्रॉड डाउन, क्लोजिंग है तो क्या लिखना है, बाय बैलेंस कैरी डाउन। कितना आया सर, फोर्टी थाउजेंड। अभी इसके लिए वर्किंग नोट बनाओ, अरे इस पर इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा कि नहीं निकालना पड़ेगा इंटरेस्ट, सर बहुत मगज मारी है, पंद्रह मार्क ऐसे थोड़ी मिलेगा। इसका वर्किंग नोट नंबर सिक्स, तो यहाँ पर आ जाएगा सिक्स, तो वर्किंग नोट नंबर सिक्स क्या लिखना है, Interest on due date. Due date कभी है sir, thirty first December, thirty first December two thousand thirteen, clear है। तो कितना इंटरेस्ट है बच्चा लोग, यहाँ पर हमने को निकालना है फोर्टी थाउजेंड, तो interest is equal to forty thousand multiply by twelve upon hundred, पूरे साल का ही है, multiply by twelve upon twelve, clear है, पूरे साल ही है, zero zero minus zero zero minus, तो ये चार सौ मल्टीप्लाई बाय बारह कितना आया सर, फोर थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ का क्या आया सर, इंटरेस्ट आया। तो इधर लिखो सर फोर थाउजेंड एट हंड्रेड। अभी देखो ध्यान से देखना, ये इंटरेस्ट वाला ये कॉलम ही क्या रहेगा, ज़्यादा रहेगा, बाद में बता दो। फोर थाउजेंड एट हंड्रेड के इंटरेस्ट, अभी इसको टैली कर देते, देखो ये टैली नहीं होगा इंटरेस्ट मेरे को पता है, देखो ये इसको टैली करो, हाँ नाइन्टी वन प्लस उन्नीस प्लस तेरह सौ, इसका कितना आया सर, यहाँ पर लिख देता हूँ, ये मैंने सेम लाइन पे लिखना भाई लोग, देखो मैं सेम लाइन पे लिखा, एक लाख ग्यारह हज़ार तीन सौ, इधर भी लिखो एक लाख ग्यारह हज़ार तीन सौ, माइनस करो, minus twenty eight eight hundred minus forty four minus one eight three three, कितना है थर्टी सिक्स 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 सेवन। एक बार मैं भी जरा चेक कर लूँ राइट है या रॉन्ग है, पता चलना चाहिए ना भाई, राइट है सर, राइट है, thirty six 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 seven, clear है, यस सर डन। अभी सर इसका क्या करना है, ये भी हो गया ये भी हो गया। अभी देखो सर इंटरेस्ट का टोटल नहीं आएगा, दो हज़ार चार सौ प्लस पाँच हज़ार पाँच सौ प्लस ये चार हज़ार आठ सौ। देखो इसका कितना आया सर, ये आया मेरे को इंटरेस्ट का अलग से लिखता हूँ, ये जो मेरे को इंटरेस्ट का ये वाला साइड है ना, क्रेडिट वाला साइड, देखो इंटरेस्ट का क्रेडिट वाला साइड मेरे को आया बारह हज़ार सात सौ। क्रेडिट साइड ही ज़्यादा रहेगा। इधर भी कितना लिखना है सर मेरे को, बारह हज़ार सात सौ। बारह हज़ार सात सौ में से क्या करना है, माइनस करो। माइनस कितना करना है सर, छः सौ। तो आंसर कितना है सर, बारह हज़ार सौ। सर इस बारह हज़ार सौ को नाम क्या लिखेगा, अरे same by balance carried down लिखो या तो to profit and loss account लिखो। मैं देख लेता हूँ बुक ने क्या लिखा है। बुक में लिखा है बेटा टू प्रॉफिट, क्योंकि बैलेंस जो होता है ना बेटा इसका कहाँ ट्रांसफर करते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ही क्या करते हैं, ट्रांसफर करते हैं। तो ये जो आया कभी आया sir, thirty first December two thousand thirteen to profit and loss account. और यहाँ पर क्या लिखना है सर, बैलेंसिंग फिगर। डन। ये दो में क्या आ जाएगा, डैश आ जाएगा। डन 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 डन। यहाँ पर अपना सम क्या होता है, खत्म होता है। एक बार मैं भी चेक कर लूँ सर, बारह हज़ार सौ आया to balancing figure, A to Z सारी चीज़ आपको बस याद रखना है। ये जो लिखा था ना, जिस दिन हम सेल करेंगे ना बेटा उस दिन वाले को देखना नहीं है, मतलब इस दिन का सेल करें तो इस वाले को छुपा देना है, बाकी सारा आपको क्या करना है, देख लेना है। तो यहाँ पर बच्चे लोग मैंने यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन क्या कर दिया, खत्म। आपको थोड़ा डिफिकल्ट लगा रहेगा पर डिफिकल्ट नहीं है बेटा। इसको अगर तुम साथ में ऐसा साइमल्टेनियसली अगर ऐसा देखते रहोगे ना, अगर मेरे साथ किया रहेगा तो आपको आएगा, नहीं किया रहेगा तो नहीं आएगा। एक ही चीज़ बोलता हूँ, साथ में करना सर। वर्किंग नोट भी बहुत ज़्यादा है, अरे वर्किंग नोट छः तो वर्किंग नोट है, अभी तो और करना बाकी। ये तो सिंपल, ये तो जस्ट ट्रेलर मैंने दिखाया बेटा, अभी तो और बड़े बड़े सम आएंगे और बहुत ही सिंपल सिंपल वर्किंग नोट थी। बस इतना पता होना चाहिए ex interest price, cum interest price और टाइम लाइन पता होना चाहिए। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन खत्म होता है। अभी लेक्चर नंबर वन में एक्स इंटरेस्ट कम इंटरेस्ट बताया था। नेक्स्ट टाइम हम क्वेश्चन नंबर टू करने वाले हैं बेटा। तो ऑल द बेस्ट सभी बच्चों को, thank you so much, bye bye.